हर्याना विधानसभा चुनाफ को लेकर बीजेपी कॉंग्रेस और आपने एड़ी चोटी का जोर लगा रखा है। बटवारे का सवाल है तो इसमें साफ तोर पर हुड़ा कैम का दबदबा नजरा रहा है। दरेसल वीते लोकसभा चुनाफ में दिल्ली और हर्याना में कॉंग्रेस और आप दोनों मिलकर चुनाफ लड़ी थी। अब दोनों पार्टियां हर्याना में एक दूसरे के खिलाप ताल ठोकेंगी। सूतरों के माने तो हर्याना कॉंग्रेस के सीम चहरा और पूर्व मुख्यमंत्री वुपेंद्र सुंग उड़ा के वजह से गडबंदन नहीं हो सका ऐसे में कॉंग्रेस नेताव राय बरेली के सांसत राहूल गांधी के उस अर्मान पर ग्रहन लग गया जिसे वह दो हजार प माना जारा है कि पिछले कई दिनों से दोनों दलों में गडबंदन को लेकर कई राउं के बातचीत हो लेकिन सीटों की संख्या को लेकर दोनों में सहमती नहीं बन सके आम आद्मी पार्टी द्वारे लड़ी जाने वाले कुछ विधान सभा सीटों की संख्या को लेकर भी दोनों दलों में मत्भीत थे। आम आद्मी पार्टी की तरफ से बाच्चीत करने वाले रागफ जढधा जहां दस सीट पर आड़े थी, वहीं कॉंग्रिस के पूर्व मुख्यमंत्री वुपेंद्र सिखुंड़ा और प्रदेश कॉंग्रिस प्रभारी दीपक बाबरिया पा जहां कॉंग्रिस मजबूत है तो वहीं दिल्ली में आम आद्मी पार्टी का मजबूत जनाधार है। आपको बता दे कि बीते दो विधानसबा चुनावों में कॉंग्रिस का दिल्ली में एक हाता नहीं खुल सका है। कोशिश है कि हर्याणा में भी अपनी दमदार उपस्तिती दर्ज कराई जाए।